इस दुनिया के अंदर लडाई अगर हम इतिहास को देखें तो इतनी जादा नहीं हुई है लोगों ने परिश्रम यही किया है कि शान्थी का बाता बरण बने जब मनुष खेती करने लगा तब सारा चक्कर हुआ क्योंकि अब खेती है किसी ने हल चलाया किसी ने पानी दिया किसी ने वीज बौआ अब उस पे फसल तयार है और कोई ऐसा है जो यह सारी मेहनत नहीं करना चाहता है और जब फसल तयार हो गई तो उसको काट के ले गया तब जाकर के लोगों ने यह सारा प्रवंद शुरू किया तब से राजा बने तब से क्या कहते हैं ललाईयां से चालू हुई किसकी जमीन है उससे पहले किसी हो क्या मतलब ता किसकी जमीन है सभी की जमीन है जो जा रहा है उसकी जमीन है पर अब एक बार जो खेती होने नगी तब लोगों के जीवन में यह हो गया कि नहीं यह मेरी है यह है यह वो है तो बात यह है कि ये सारी चीज़ें इन पर लड़ना इन पर जगड़ना अब सबसे अदा लडाई ये मेरा है अब यही बात नहीं कि ये मेरा है ये मेरा विचार है और तुमको इस तरीके से होना चाहिए इस पर भी लडाई होती और जो मेन लडाई होती रहती है इन देशों के बीच में वो इसी कारण से है कि हम लोग डिमाक्रिसी में विस्वास करते हैं तुम कॉमिनिजम में विस्वास करते हैं यह तुम्हारा विस्वास है यह तुम्हारा विस्वास गलत है तुम हमको बदलना चाहते हैं वो हम तुमको बदलना चाहते हैं हम नहीं चाहते हैं कि तुम हमको बदलो और हम नहीं चाहते हैं कि ये सब कुछ हो इसलिए हम तुम पर चड़ाई कर रहे हैं इसलिए अगर ये चीज हो गई कि तुम्हारा विस्वास हमारी जगे आ गया हमारे देशों में आ गया तो हमारी सुक्ष सांथी खतम हो जाएगी इसलिए हम लड़ने कि लिए तरिया रहे और जो कुछ भी होता है होता है लोग लड़ते हैं जगडते हैं फिर क्या करते हैं फिर शान्त हो जाते हैं और जब शान्त हो जाते हैं तब फिर दुबारा से निर्वान सुरू होता है उन्नत ही होती है तो ये तो मनुश्य को अच्छी देगे से मालुम है पिर शान्ती क्या लाती है और अशान्ती क्या लाती है इसमें दूर दर्शी होने की जर्थ नहीं है जो है अगर उसको देखा जाए क्योंकि इस सुंक्सार में समस्या जादा नहीं है थोड़ी समस्या है और मैं समस्याओं को छोटा नहीं बनाना चाहता लोग भूख से मरते हैं अब यह समस्या छोटी क्यों है मेरी हिसाब से क्यों है एक तो लोग के हिसाब से बहुत बड़ी समस्या है समस्या छोटी यह इसलिए है कि इस प्रित्वी पे इतना खाना उबजता है उगाया जाता है कि वो सब को खिला सके अगर पृत्वी छोटी पड़ती, खाना उगाने के लिए तो ये बहुत बड़ी समस्या होती, पर पृत्वी इस चीज के लिए अनवारी है, और इतना खाना उगता है परन्तु वो खाना, ताकि चावल, गेहूं, इन चीजों का दाम कंट्रोल करने के लिए फैका जाता है, पृत्वी इसके होने से सब कुछ है, और वो ये भूल जाते हैं, एक ये दिवाल है जब मैं पैदा हुआ, एक ये दिवाल है कि मेरे को जाना है, और जिस दिन मैं इस दिवाल तक पहुँँँगा, और इसके दूसरी तरफ जाओंगा, एक कोड़ी का पैसा मैं नहीं ले ज सकता हूँ, और मेरे पेट में कोई ऐसी चीज नहीं है, जो पैसे को हजम कर ले, एक चीज नहीं है, ये पैसा है क्या, मनुष्य का बनाया हुआ, भगवान ने बनाया, प्रकृति ने बनाया सोना, मनुष्य ने लगाया उसका दाम, और जब दाम लगने लगा तो फिर वो भविश्य को कोचता है कि उसके पास इतना क्यों है, मेरे पास इतना क्यों नहीं है, ये सारी चीज़ें मनुष्य की बनाया हुए, और मनुष्य ने को जेलता है, इनी चीज़ों से दुखी होता है, अपने भविश्य को कोचता है, ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ, मैं क्यों नहीं अमीर हूँ, यह क्यों अमीर है, मैं अरीब क्यों हूँ, बगवाद ने ऐसा क्या वनाया, फिर धरम की बात आ जाती है, अरे तो मेरे पिछले जन्मों का फल मिल रहा है मेरे को, और यह सब चलता रहता है, परंतु, सही बात तो यह है, कि शांती हम सब के अंदर है, चां